हेलो आवलीमन मैंसर रपनिल सर और इस विर में डिस्क्रस करने वाले हैं क्लास 10 का माथमाटिक्स चाप्र नूमर 2 पॉलिनॉमियल्स यहां तो लास्ट दो तीन क्लासे से मैं दो तीन अलगागा टैप के वीडियो भीजे तुम लोग को इसी लास्ट टॉपिक जो बचे अपन दो तीन चीजे यह डिविजन अल्कॉर्टम के साथ तो हम लोग आज की क्लास पर इग्जाम्पल्स करने वाले देखने वाले की अलगला टैप के अगर ग्जाम्पल्स आते हैं तो तुम्हें कैसे सॉल्ल करना है कैसे अप्रोच करना है तो याद वहां तो लास्ट वीडिय क्या अप्रोच करते हैं डिविडेंट को लिखते हैं जो भी पॉलिणोमियल होगा उस पॉलिणोमियल को क्या लिख सकते हैं कि डिवाइजर इंटू कोशेंट प्लस रिमेंडर तो यह बस याद रख लो बाखी कहानी पूरी सिंपल है यह तुम्हें लिखा भी होगा नोट क्लास में रिमेंडर मैंने यह लॉंग डिविजिन का प्रोसेज मैंने क्लास 9 वालों के लिए पढ़ाया था सेम वीडियो तुम लोगो भी बेजाता है याद होगा तो होपफिली सबने वो वीडियो के सारे नोट्स अच्छी से लिख्या होंगे कि डिग्री ऑफ जी एक्स और हमें याद अटना है कि लॉंग डिविजिन कैसे करना है लॉंग डिविजिन अब तक सबको प्रैक्टिस हो जानी चीए कोई भी दिक्कत है नहीं होनी चीए लॉंग डिविजिन के बते हैं तो चलो फाइंड वैल्यूज ऑफ एन बी सो दैड यह जो बाइक्वाइटिक है पवर फैर का है बाइकविट जो है वो डिवीजरम था मतलब क्या होता है कि अगर कोई ऐसी में इस का रिमींडर क्या रहा हुआ ऐसे 8x² प्लस ax प्लस b इस तरह की से पुला पॉल्डॉम में लिख लिया है अब मैं डिवाइड करूँगा x² प्लस 1 से यह मेरा डिवाइजर होगा ठीक है अब इसको लॉंग डिवाइजर प्रोसेस से करना है तो x² देखो सबसे पहले यहां पर x की पार 4 है तो यहां पर भी x² आना चाहिए देख सकते हो x² जब इससे multiply करोगे तो यहां पर x की पार 4 बचेगा यहां पर तो x² आएगा तो x2 में कुछ बचेगा नहीं तो 0 x2 कर देना और 1 x2 यहां पर ऐसे लिख देना ठीक है तो x के पार 4 प्रस x² है x2 कोई भी टर्म नहीं आ रहा है तो इसलिए मैंना पर 0 x2 लिखा है माइनस करो और तो subtract करते जाना है remainder obtain करते जाना है तो यह और यह तो cancer out हो जाएगा x3-1-0 तो 1 ही आएगा तो मतब x3 को कोईफिशन कुछ बच रहा है फिर 8-1 तो 7 x2 और फिर एक और टर्म को नीचे लेखे आ जाओ जो कि ए x तो यह procedure सबको अच्छे समझ में आना चाहिए फिर आगे बढ़ते हैं यहां पर देको x2 है यहां पर x3 है तो x2 में 1 x multiply करना पड करोगे तो कोई भी x2 नहीं आएगा तो 0 x2 similarly अब सट्राइक करते हैं finally तो यह वापिसे cancel x3 x3 7 x2-0 x2 तो 7 x2 ही बचेगा और यहां पर बचेगा a-1 into x और एक और टर्म मीचे देखे आता है प्लस b इस तरीकी से एक टर्म को नीचे लाना है तो देखो 7 x2 है यहां पर x2 प अब बस इम इंटर की कहानी बसती है तो 7 into x2 7 x2 और प्लस 7 आएगा तो यह पर प्लस 7 भी दिख देना और यहां पर कुछ बचेगा नहीं तो 0 x लिख देना अब बस आपिसे सब्ट्राइक करेंगे तो देखो यह 7 x2 cancel हो जाएगा बचे आगया a-1 x plus b-7 अब देखो कहानी क्या बोड रहा हो यह फाइंट प्लस 7 आप यहां पर ध्यान से देखना है कि रिमेंटर को 0 आना चीए था यहां पर कोई भी x का टर्म नहीं आना चीए था अगर कोई भी x का time नहीं आना चीए था इसका मतलब a-1 की value 0 ही होनी चीए थी similarly कोई भी यह जो constant है यह तो coefficient of x था ही और यह क्या constant coefficient दोनो के दोनो नहीं आना चीए था यही तो remainder 0 आता था अभी तो यह भी 0 होता और यह भी 0 होता तो b-7 b क्या आना चीए था equal to 0 that is a की value 1 and b is equal to 7 which is our answer तो इस question को अच्छे से लिखना है divisible का मतलब remainder क्या होगा बस equal to 0 बस remainder को मैंने equal to 0 कर लिया है तो इस question को अच्छे से नोडू में लिखो next example लिखना है example number 2 what should be added to the polynomial of this whether it is completely divisible by x plus 4 ठीक है तो हमें बताना है कि इस polynomial में ऐसाथ क्या add करे ठीक है इस last में बताना है हो कि इस polynomial में ऐसाथ क्या add करे ताकि यह जो polynomial है मतलब उस polynomial आड़ करने से वो divisible by x plus 4 हो जाए तो चलो उस long division से start करते वापिस से हमारे पास है polynomial लिए 2x square minus 9x plus 1 और यहां पर है x plus 4 से long divide कर रहे है तो ज्यांवान से देखना अभी यह तो बन जाएगा x square x और x square x cube बन जाएगा plus 4 x square long division अब को आता ही अभी तक cancel कर दो यह 2 minus 4 minus 2x square minus 9x एप तब नीचे लेके आगा minus 2x square यहां पर x ही है तो minus 2x जी होगा यहां पर right तो minus 2x और x तो यह बन जाएगा minus 2x square minus 2x plus 4 तो minus 8x subtract करो आप इसे तो यह बन जाएगा minus 9 plus 8 तो minus x plus 1 similarly यहां पर x है तो यहां पर minus x है तो minus 1 से multiply करोगे तभी तो x into minus 1 minus x बनेगा और 4 into minus 1 बन जाएगा minus 2 अब बस subtract करो आप इसे x x cancel यह बन रहा है 5 अब देखो यह जो question पूछन पूछना हुआ अच्छन में कुछ और चीज़ है हमने जो long division किया वो कुछ और चीज़ है अब देखो इसको long division जो भी मैंने किया है इसका यह formula यूज करता हूँ कि polynomial यह जो given polynomial था 2x square minus 9x plus 1 को क्या रख सकते हैं divisor यह यह x plus 4 into quotient यह यह x square minus 2x minus 1 plus remainder तो देख सकते हूँ यह जो मैंने पूर अच्छी से formula रख लिए है इसका कि polynomial is equal to divisor into quotient plus remainder लेकि उसमें यह नहीं पूछा है उसमें क्या कूछा है what should be added to the polynomial इस polynomial में कितना क्या add करना चाहिए ताकि कुछ इसमें add करने से तो वो दोनों मतलब जो पूरा polynomial है वो divisible बन जा है x plus 4 से तो देखो मैं 5 यहाँ पे जो है अगर इसको यहाँ पे बेजता हूँ जाहां देना अब x cubed plus 2x squared minus 9x plus 1 यह polynomial था इसमें मैंने suppose 5 को इदार बेज़ेंगे तो क्या है गा minus 5 transpose करेंगे is equal to x plus 4 into x squared minus 2x minus 1 तो जहाँ चाह देखो इस polynomial को तो इस polynomial में हमें minus 5 add करना पड़ेगा तब जाके यह जो पूरा polynomial है यह x plus 4 से divide हो जाएगा देखो अभी यह हमारा final answer तो इसे आगिया है विसे देखो इसको sort करें बताता हूँ x cubed plus 2x squared minus 9x 1 minus 5 पर होगी तो minus 4 is equal to x plus 4 into x squared minus 2x minus 1 तो देख सकते हो यह polynomial है जब मैंने minus 5 add किया तो यह बना और यह जो polynomial है यह है x plus 4 से divisible क्योंकि देखो यह जो polynomial है यह इन दूनों polynomials का product है ठीक है divisor into question plus remainder देख सकते हो 0 आ रहा है हैंस इस polynomial का मतलब यह polynomial x plus 4 से divisible है इसलिए यह जो given polynomial था question में उसमें minus 5 add करना पड़ेगा hence answer is minus 5 minus 5 add करोगे अगर इस polynomial में तभी वह polynomial x plus 4 से divisible हो जाएगा तो यह पहले दूर examples थे और भी 3-4 examples करने वाला आज बस examples ही करने वाला है और homework में आज मैं कोई discussion नहीं कर रहा हूं homework में next class देखते है अपन zoom पे रखेंगे zoom पे जितने भी doubts है जो भी दिक्कते हैं और जो भी हम हम homework यह उसमें भी doubts है तो वह एक एक करके clear करेंगे ठीक है लेकित फिर और भी कुछ examples करते हैं अब जो आगे के examples थोड़ से different type के है थोड़ से tricky questions है तो समझना है कि चीज इसमें question में क्या लेखी है इन question में दोनों type के questions दोनों similar type के questions है देखना Example 3 में क्या दिया है और क्या निकालने बोर रहा है तो given that कुछ दिया है root 2 is a 0 of a cubic polynomial तो एक cubic polynomial है देख सकते हो पूरा को पूरा cubic polynomial है कुछ irrational terms भी है जैसे कि root 2 root 2 की terms में भी कुछ है लेकिन उसका attention मत देना हम open solve कर लेंगे यह cubic polynomial है इसका root 2 जो है वो एक 0 है अब 0 का मतलब वापे से याद दिलाता हूं 0 का मतलब क्या था कि किसी भी polynomial का 0 का मतलब क्या होता है कि अगर वो value अपन अगर polynomial put करते है تو polynomial की value क्या आगी 0 ठिक है तो 0 का मतलब यह होता है कि value उठा की अगर polynomial put करते हो то पूरे polynomial की value क्या बन जाती है 0 और एक और मैंने चीज़ बताये थी remainder factor theorem से एक क्या होता है कि root 2 अगर इस polynomial का 0 है तो इसका linear factor रहेगा जो कि है x minus root 2 यह मैंने factor theorem और remainder theorem में बताया था मैं तुम लोग वीडियो दिविशन के लिए बेज़े थे तो hopefully सबको अभी तक इतना clear हो गया होगा कि example अगर लेगा जाए कि अगर 3 किसीका polynomial का 0 है तो हम लोग क्या बोसकते हैं कि x minus 3 उस polynomial लेता हैं फैकर यह थे दुटार है 10Kश怎么 Kalau का 0 और कोई पोलियोमियोट आप जीरो है तो x minus 100 रोच चेट अभा आट एक depends थी पावणोमियोका 0 है तो x running a क्या होगा हुस पोलियोमियोका फैक्वाटर अí सथired अगर minus 3 minus 3 किसी polynomial का 0 है तो x plus 3 वो क्या बन जाएगा उस polynomial का factor, similarly अगर minus 1 किसी polynomial का 0 है तो x plus 1 क्या बन जाएगा उस polynomial का factor similarly यहाँ पर root 2 is a 0 of a polynomial है तो हम लोग क्या कह सकते हैं x minus root 2 solve करते हैं x minus root 2 is a factor of 6 x cube plus root 2 x square minus 10 x minus 4 root 2 तो अब इसी बात है अगर root 2 इस polynomial का 0 है तो x minus root 2 क्या रहेगा इस polynomial का factor यह भी मैंने बता है find its other two other two zeros तो देखो, मैंने यह कौर चीज़ बता है थी किसी भी polynomial की बात करते हैं suppose वर degree 3 का है degree 4 का है degree 2 का है कोई भी degree का है suppose degree 1 का है तो उसके maximum एक ही 0 आ सकते है अगर वो degree 2 का है तो उसके maximum 2 0 आ सकते है degree 3 का है तो maximum 3 0 आ सकते है जितनी degree उतने number of maximum 0s आएंगे तो देखो यहां पर एक 0 तो आ गया है root 2 यहां पर degree 3 है तो maximum 3 हो सकते हैं इसलिए वो क्या भोड़ा find its other two 0s तो जो बाकी के दो 0s है या फिर बाकी के जो दो roots है उनको निकालना है तो तो कैसे निकालो वैसे question में first of all जो भी 0 दिया उसका factor निकालो linear factor यह जो निकाल दिया अब यह linear factor किसका है इसी qubit का factor है तो इसका मतलब इसको अगर long division करेंगे तो ध्यान देना कैसे कैसे होगा root 2 x square minus 10x minus 4 root 2 इसको अगर मैं long division लगाता हूँ यहाँ पर x minus root 2 के साथ तो यह इसका remainder कितना आने वाल है 0 अब्वेसी बात है 0 यह आएगा क्योंकि यह इसका factor है अब्वेसी बात है पर remainder 0 आने वाल है कि हमें remainder नहीं निकालना है हमें question निकालना है कि यह जो एक factor आ गया अच्छा मत्वा मात्यों और भी दो factors क्या है तो उस तरीके से हमने इसका question निकालना है देखो बताता हूँ कैसे तो पहले long division करते है 6 x cube x है तो 6 x square तो यह बन जाएगा 6 x square minus 6 root 2 x square subtract, add, यह cancel तो यह बन जाएगा plus plus तो 7 root 2 x square minus 10x तो इस तरीके से तरीके से आपसो solve करना है फटापड इसको नीचे लेकिए आगर 7 root 2 x square यह आपके x है तो plus 7 root 2 x तो यह बन जाएगा 7 root 2 x square और 7 root 2 root 2 तो root 2 into root 2 बन जाएगा 2 7 2 जा बन जाएगा 14 और x करब ऐसे कर वैसी plus into minus minus ठेक है minus 14x थोजा सा अरफ में चेए तो calculation तुम्हों खुद भी कर सकते हो practice करना थोड़ी सिस्पे ठेक है cancel यह वाला अब देखो minus 10 plus 14 plus 14 minus 10 14 में से 10 गया तो 4 बचेंगे 4x minus 4 root 2 तो देखो x है यहाँ पर x 4x है 4 से multiply 4x और minus 4 root 2 देख सकते हो यह exactly पुरा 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 वैसे का वैसी time आगा है और remainder क्या आगया 0 हैंस अब तुम्हों क्या लिख सकते हो मैंने बताया था formula polynomial is equal to divisor into quotient plus remainder remainder तो 0 है तो देखो polynomial मैं पुरा लिख नहीं रहा हूँ यह पुरा पुरा पॉल्णोमियल तुम्हें लिखना थो लिखें आएसे polynomial 6x q यह पुरा पॉल्णोमियल है इसे equal to क्या लिख सकते हो divisor into quotient और plus remainder में तो कुछ है नहीं देख सकते हो अपर रिमेंडर में तो और किता है 0 यह ना क्योंकि यह factor अब तुम्हें बस क्या करना है यह देखो यह तो एक factor पता ही था obvious ही बात है यह तो हम लोगों गिवन था बाद यह के 2 factor यहां से आएंगे तो इसको क्या करना है तुम्हें इसको factorize करना है factorizing factorizing 6x square plus 7 root 2x plus 4 तो इसकी थोड़ सी practice बरानी पड़ेगी सबको देख सकते हो यहाँ पे 6 और 4 है तो product निकालना हमेशे इसका 24 आड़ा है तो इसको 2 को कैसे में divide करेगी तो देखो इसको ऐसे divide कर सकते है 6x square plus इसको लेख सकते है 4 root 2 plus 3 4 root 2x देख सकते हो 4 root 2 और 3 root 2 multiply करो 4 3 to 12 और root 2 into root 2 2 तो 24 बना है तो यह simple सा factorization इसको ज़्यादा आसानी जा रही है इसको अगर तुम्हें एक factorization के साथ difficulty हो रही है तो एकको अपना next to next chapter aquatic equation आएगा उसमें मैं तुम्होंगो पहले बताया था कि एक 3 धड़ाचार या formula नाम से एक है उसको अपन उसमें derive करेंगे सिधा shortcut परिके से मैं इसके दोनों roots निकालोंगे उसमें ठीक है लेकिन आप यह वह नहीं पता तो अपन सिधा क्या करेंगे factorization से ही करेंगे तो 4 root 2x plus 3 root 2x factorize कर लिया और भी देखो पहले दोनों मेंसे कुछ common आ लगे देखो तो देख सकते हो root 2 तो common आ जाएगा तो इधर 3 root 2 लेखो और इधर 4 root 2 लेखो फ़रक कुछ नहीं बढ़ेगा बस जएदा आसान हो जाएगा अब देखो यहां से कुछ common लेते हैं देख सकते हो और 2nd मेंसे आ रहा है 4 common बचया आगया root 2x plus 1 अब बस लास्ट है 3 root 2x plus 4 root 2x तो इसका मतलब उसमें क्या बलया find its other two zeros तो देख सकते हो इस quadratic के दो factor निकाल लिए अब zeros केसे निकालोगे हम कैसे निकालते है इसका 0 मतलब इसको 0 करते सिधा similarly इनको भी क्या करना बढ़ेगा 0 तो देखो अब दोनों को 0 करना 3 root 2 x plus 4 is equal to 0 तो यहां से solve करो जवासा तो यह बन जाएगा minus 4 by 3 root 2 जो कि कितना हो जाएगा minus 4 root 2 by 6 कितना हो जाएगा minus 2 root 2 by 3 तो इस तरीके से पहला 0 आगया minus 2 root 2 by 3 x एक और इसको भी 0 करेंगे क्या है वो root 2 x plus 1 is equal to 0 x के वाले रहां से लिख सकते हो minus 1 by root 2 या और भी simplify, rationalize करके लिख सकते हो minus root 2 by 2 तो देख सकते हैं या पर हमने बाकी की से दो अलग-अलग 0s थे वो भी निकाल लिए तो थोबस है difficult questions बस last के यहां पर factorization चाहिए अगर यहां पर factorization कर लिए अच्छे से बाकी तो कुछ नहीं है बस इसको equal to 0 करोगे और इसको भी equal to 0 करोगे क्योंकि हमने इसको भी equal to 0 किया था क्योंकि क्या निकालने है 0s निकालने है तो 0s निकालने के लिए सब factors को जो भी है उनको equal to 0 करना पड़ेगा इसको equal to 0 किया एक 0 यह है एक 0 यह है तो चोड़ एक और example करता है ऐसे similar type of example है Find all the 0s of this polynomial by quality के यह 4 degree है degree 4 तो कितने 0s नहींगे 4 0s नहींगे if you know that 2 of its 0s are this and this तो अब्वेसी बात उसे दिया है कि 2 0s given है तो जैसे कि 2 0s given है तो अगर root 3 अगर 0 है तो x-root 3 and अगर minus root 3 अगर 0 है and x plus root 3 यह कह रहेंगे are factors of जो बड़ा आसा polynomial दिया है वो उसका क्या रहेगा उसका factor रहेगा right तो यह देख सकते एक चीज कि यह जी linear है और यह भी linear है दोनो linear का है इनके factors है बड़े से biquartic के factors है अब एक चीज सोचो अगर 24 तो 2 भी उसका factor है 2 is a factor of 24 similarly 3 is a factor of 24 तो अब देखो 2 भी factor है 24 का 3 भी factor है 24 का तो 2 into 3 अब दोनों को multiply करते है 6 तो obviously बात है 6 भी क्या होगा factor ही होगा 24 का hence अगर यह दोनो terms इसके factor है तो दोनों का product दित्ते किता है x minus 3 into x minus x minus root 3 into x plus root 3 a minus b a plus b a square minus b square तो ही क्या बन जाएगा x square minus 3 मतलब में multiply करके क्या प्रूफ करना हूँ therefore x square minus 3 is a factor of बड़ा सो जो polynomial 3x की पार 4 minus 11 x cube x square 33x minus 24 तो देख सकते हो कि यह भी इसका factor है और यह भी इसका factor है तो दोनों का product जो आया है x square minus 3 वह भी कह रहाएगा इस पूरे by quadratic का factor अब अगर factor निकाल लिया है बस तुमें क्या करना है अभी long division क्यों long division करना है क्योंकि remainder अब्विस सी बात है 0 आएगा क्योंकि इनके क्या है factors हमें क्या निकाला है फिर quotient निकाला था और quotient को हमने factorize किया था तो इसमें भी बड़ी सीम चीज़ करने है तो देखना भी आंस x square minus 3 यहां पर लिख देता है अच्छे से इसको तुम बड़ा करके 3x की पार 4 minus 11x cube minus x square plus 33x minus 24 तो इस तरह के से पूरा by quadratic है x square 3x की पार 4 तो यहां पर लिखेंगे 3x square क्योंकि यह बना क्या है 3x की पार 4 तो यहां पर क्या बनेगा minus 9x square उसको इसके नीचे लिखो बाकि इसके नीचे कुछ तो तुम 0x cube लिख सकते हो अब यह solve करो यह और यह cancel minus 11x cube plus 9 minus 1 तो plus 8x square इसको नीचे लिखेंगे आजाओ plus 33x देख सकते हो solve होते हुए minus 11x cube plus 8x cube plus 36x तो minus 11x cube और यहां पर x square है तो minus 11x चाहिए होगा minus 11x तो देखो minus 11x cube बन जाएगा फिर यह क्या बन जाएगा plus 33x देख सकतो exactly match करते हो है और इसको तो वैसे का वैसी क्योंकि x square हो कोई term नहीं है यह plus, यह minus, यह cancel, यह cancel बचे है क्या है यहां यह 8x square इसको नीचे रखे आता है minus 24 अब बस 8x square है यहां पर x square है तो क्या multiply करोगे 8 multiply करोगे, वाकि कानिया होगी देखो, 8x square minus 24 यह cancel, यह cancel दोनों cancel remainder आ गया 0 और आणा भी चीए देर क्योंकि वह क्या है इसका factor है अब बचा क्या है देखो, formula लहाता है जो polynomial है पूरा यह वाला जो पूरा 3x की पार 4 से लेके minus 24, यह polynomial है is equal to divisor x square minus 3 into quotient 3x square minus 11x plus 8 remainder तो obviously बात जीरो है तो इसका मतलब एक तो दो तो zeros पता थे, इनके दो zeros तो यह है, अब बचे दो zeros यहां से आएंगे देखो, find all the zeros तो यह दो zeros होगा है अब इन quadratic को भी, इस quadratic को भी solve करना पड़ेगा, यह quadratic को कैसे solve करोगे, factorize तो इतना अच्छे से, जैसे इदर लिखा factorizing, तो देखो, मैं सिधा factorize कर रहा हूँ 3x square minus 11x plus 8 देखो, यह पर 8 और 3 है और 11 किसका साम है 8 और 3 का, तो लिखो इसको ऐसी 3x minus 8x plus 8 3x common x minus 1 minus 8 common x minus 1 तो 3x minus 8 और x minus अब बस zeros निकालना है मतलब इसको भी 0 करना पड़ेगा इसको भी 0 करना पड़ेगा तो देखो, 0 निकालेंगे तो क्या मिलेगा 3x minus 8 is equal to 0 यह x equal to 8 upon 3, similarly x minus 1 equal to 0 and x equal to 1 तो देखो, 4 zeros है कौन-कौन से, एक टॉब्वेसी बात है पता थे जो, root 3 and minus root 3 वो एक हो गए, root 3 minus root 3, 1 and 8 by 3, तो यह 4 zeros है, इस by quality and degree 4 के equations के 4 zeros है, ठेक है चुरा एक last example करते है आज कब, पहले इतना अच्छे से दोनों example अपने लोड़ उपन लिखो समझो इसको, देखो दोनों example बहुत tricky और अच्छे questions है, बस method समझो क्या करना है, जिसका जो भी 0 समझना है इसको अच्छे से, बस याद अपना एक ही चीह है तुम्हे polynomial is equal to divisor into question plus remainder तो लेको फटाफट इसको अपने लोड़ उपना तो चलो लास्ट question स्टार्ट करते है example number 5, यह basically long answer question में पूछ सकता है boards में, यह in fact 2015 and 2016 के boards में CBSC boards में आया था example question है, simple और 2-3 concepts involve करके एक साथ पूछा गया है, तो ज्यादा difficult नहीं है, simple side में आता है तो देखो, the polynomial fx is completely divisible by this तो आप इसे divisible by this का मतलब क्या है कि वह उसका क्या है factor है divisible अगर है कोई factor को divisible अगर कोई polynomial है दूसरे polynomial से तो हम लोग क्या बोछ सकता है जब division करेंगे तो remainder कितना आएगा, 0 आएगा, ठीक है तो देखो, start करते हैं यह polynomial से divisible है तो 3x की power 4, यहाँ पर देखो k जो है, वह unknown quantity है और first part में होई k की value निकाल है 3x की power 4 minus 9x2 plus x2 plus 15x plus k ठीक है, तो ध्यान से निकालेंगे करेंबर क्या होगा, यहाँ पर कोई time missing होगा, यहाँ पर 4 है, 3 है 2 है, यह 1 है, और यह constant है करेंबर क्या होगा, x2 का coefficient ही नहीं होगा, तो उस step अगर नहीं है, तो 0 x2 करके वहाँ पर लिखना है, ठीक है अब डिवाइड करते हैं, इसको 3x2 minus 5 से, देखो यह 3x की part 4 है, यह 3x2 है, तो यहाँ पर लिखते है, 3 है, तो 3 नहीं आएगा, already 3x है, तो x2 से multiply करना पड़ेगा, तो यह बन जाएगा 3x की part 4, और यह बन जाएगा minus 5x2 और बस बाके और तो कोई term है नहीं, ठीक है, दो ही term आएगी तो यह term cancel हो जाएगा, यह वैसे का वैसी नीच आएगा, minus 9x3, plus 1, plus 5, plus 6x2, plus 15x right, फिर similarly अब देखो, minus 9x3 है, यहाँ पर 3x2 है, तो कितना आएगा, minus 3x आएगा, right, minus 3x, तो minus minus 3x अगर आगया है, तो देखो, क्या क्या मिलेगा अब यहाँ पर, तो यहाँ पर आएगा, minus 9x3, फिर minus 3 into minus 5, plus 15x, और बस यह cancel हो जाएगा, यह और यह cancel, बचे आगया, 6x2, plus k को नीचे लिखे आना है वापिस से, 6x2, यहाँ पर 3x2, तो क्या लिखोगे आपर, plus 2 लिखोगे plus 2, देखो, 3x2 into 2 तो 6x2, और यहाँ पर, minus 5 into 2 minus 10 तो यह बच जाएगा इस तरी कैसे यह plus, यह minus, यह cancel और यह क्या बच जाएगा k plus 10 अब देखो, काम तो पुरा खतम ही हो गया है, बस last step बचा है, अब यह क्या बोल रहा है कि यह polynomial is divisible by this, तो divisible है जिसका मतला remainder कितना आना चीए 0, तो remainder is equal to 0, और remainder कितना आ रहा है, k plus 10 और k plus 10 की value कितनी होनी चीए 0, hence, first part का अंसर आ गया है, k equal to minus 10, right similarly second part निकालते हैं अब उसमें क्या बहला है, find the other two zeros अब फुरी देर टल ही किया था आपने other two zeros, तो बाखी के 2 zeros कैसे लिकाल होगे, यह तो remainder आ जाए 0 जैसे k equal minus 10 होगे तो 0 आ जाए, बाखी 2 zeros quotient से आएंगे, तो देखो quotient, या फिर ऐसे लिख दो पूरा से, कि polynomial is equal to divisor है अपने पास, 3x square minus 5, और दूसरा क्या है quotient, x square minus 3x plus 2 right, अब बस दोनों को क्या करोगे, इसको 0 यह तो only given था, उसने other two zeros बोले है, तो हमें इससे नहीं चाहिए, हमें इससे चाहिए other two zeros, तो इसका मतलब इसको भी 0 करोगे, ठीक है? यह तो समझ आया, सबको devise into question लिखा मैंने, ठीक है? तो उसको 0 करो, फटाफट, x square minus 3x plus 2 is equal to 0 factorize करो minus 2x, minus x plus 2, common आ रहे है x, x minus 2 बचा, minus 1 common, x minus 2 बचा is equal to 0 तो देख सकते हो, x minus 1 into x minus 2 that is, those zeros are other two zeros, x equal to 1 and x equal to 2 तो 2 zeros, और कौन से आ रहे other two zeros? 1 and 2 तो यह final answer रिख सकते हो, अगर उसने find all the four zeros बचा होता तो इसको भी 0 करते है यह इन से भी 2 zeros आते है तो 3x square minus 5 is equal to 0 देख सकते ही तो सिरह ही हो रहा है इसमें कोई गरबद नहीं हो रही है 5, 3 को भी दर transpose कर दो, तो upon 3 हो जाएगा और finally, x की value कितनी हैगी? plus minus, क्योंकि under root करते तो plus minus आता ही है, ठीक है? क्योंकि देखो अगर x square equal to suppose होता है x square equal to 4, तो x की value plus and minus 2 दो रिखते है क्योंकि 2 का square भी 4 है minus 2 का square भी 4 है सिर्वन यहाँ पर x की value अच्छे से लिखना है इसको plus minus, under root के अंदर 5 by 3, तो total 4 0 कौन-कौन होता है एक तो होता root 5 by 3 एक होता minus root 5 by 3 एक होता 1 और एक होता 2 तो यह by quadratic के basically यह 4 roots होता है लेकिन इस question में other two zeros बोला है तो यह one and two answer लिखना है तो यह इस question को last topic है last chapter इस चाप्टर में last चीज है ठीक है इस पर अभी तुम्हें बहुत सारे questions प्रैक्टिस करने है homework link के description में वीडियो के description में देख रहना एक बाल मिल जाएगा ठीक है एक link होगी और NCRT का तुम्हे chapter 2 पूरा खतम करना है ठीक है पूरा चाप्टर खतम करो उस पर अच्छे से और जो भी doubt है कैसा भी doubt है next class में अपन फ़रसा doubt session रखते है कि इसी पे zoom पे रखते है doubt session जो भी पॉर्लों में कोई भी लिक्कत जा रही है तो उस पर doubts करेंगे ठीक है और कुछ extra questions भी कराने होंगे तो में उसमें भी करा दूँगा अभी किने तुम्हारा काम होगा कि पूरा exercise 2 जो भी NCID का question है पूरे exercise 2 कवर करो पूरा अच्छे से कोई दिक्कत नहीं जाने चाहिए किसी को और जो वीडियो के लिंक के description में है तो उसको भी बर करते हैं एक और चीज़ एक और उसके पहले इस वीक के end में हम लोग एक पॉल्लोंगर्स और चाप्टर बन दोनों का मिला के एक paper रखेंगे MCQ paper ही होगा online paper अपना जो लेजवसी के test portal पर online एक paper कंड़क करेंगे तो जित्ते भी doubts से सारे क्लियर करें उसले recommend करता हूं तो जो भी दिकते जारें कैसी भी problems है सब क्लियर करो paper अपने side को रखेंगे है फिर हो सके तो next Monday को रखेंगे इसले revise को जो भी concepts है चुछे फिर फिर खतम करते हैं have a good day enjoy आजाजाओ आजाओ आए